हेलो डियर स्टूडेंट्स, हम बात कर रहे हैं आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एम्पायर के बारे में जिससे NTSE में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पहला तो सबसे बड़ा क्वेश्चन यही है कि लेक्चर कौन सी क्लास के लिए है, तो ये NTSE के जो बच्चे हैं उनके लिए है, ये ना तो नाइन्थ और ना ही टेंथ। हाँ, मैं ये कह सकता हूँ कि क्लास सेवन्थ में ज़रूर इसके कुछ ग्लिम्स आपको देखने को मिलते हैं, बट क्लास सेवन्थ वालों के लिए तो अपन पढ़ा नहीं रहे, अपन तो NTSE के लिए पढ़ा रहे हैं। तो NTSE के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस डायनेस्टी से, सॉरी इस एम्पायर से। अच्छा, मैंने डायनेस्टी क्यों नहीं कहा? तो डायनेस्टी मैंने इसलिए नहीं कहा क्योंकि एम्पायर के अंदर बहुत सारे डायनेस्टीज होती हैं। अगर मैं इसको कहता कि मुगल डायनेस्टी, तो डायनेस्टी के अंदर केवल हम एक पर्टिकुलरली मुगल्स जैसे फादर हैं, फिर उसके बच्चे, फिर नेक्स्ट जनरेशन तक हमने बात की, हम उसी की बात करते जाते हैं। लेकिन ये एम्पायर है तो एम्पायर के अंदर बहुत सारी डायनेस्टीज हो सकती है। जैसे मैं ये कहूंगा कि Mughal Empire जब यहाँ रहा तो इसके अंदर दूसरी डायनेस्टीज, जैसे हमारे यहाँ राजपुताना था तो राजपुताना डायनेस्टी जो है वो यहाँ पर रूल कर रही थी, ठीक है। मतलब ओवरऑल कंट्रोल जो होता है वो मुगल्स का होता है, लेकिन उसके अंदर दूसरी डायनेस्टीज काम कर रही होती है, ठीक है। तो ऐसा ही हुआ और ये हम पढ़ेंगे भी इसके अंदर कि मैंने इसको एम्पायर क्यों कहा है। जैसे एंशिएंट टाइम में क्या होता था, इतना ही बड़ी टेरिटरी को कंट्रोल किए हुए थे सबसे पहले मौर्यंस, उसके बाद गुप्तास। उनके अंडर में, उनके सानिध्य में, उनके आ, आप कह सकते हो ऑब्जर्वेशन में दूसरी डायनेस्टीज फ्लॉरिश कर रही होती थी। मतलब वो उनको अलाउ करते थे कि तुम तुम्हारे राज्य में चलो, लेकिन हेड तो हम ही रहेंगे। महाराजा जिसको कहते हैं, जनपदास और महाजनपदास, तुम्हें शायद याद होना चाहिए। अगर नहीं याद है तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना पड़ेगा, प्लेलिस्ट ओपन करनी पड़ेगी और वहां जाके देखना पड़ेगा। ऑलरेडी हमने वो सारी चीजें डाल रखी है। Mughal Empire इसीलिए हमने कहा है क्योंकि मुगल्स का यहां पर पूरा का पूरा कब्जा था, लेकिन उन्होंने अलाउ किया था कि ठीक है भैया, तुम तुम्हारी डायनेस्टीज जो है उसको फ्लॉरिश करो और हमारे अंडर में आप रहो तो सब ठीक रहेगा। तो इससे जुड़े हुए बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं आपके एग्जामिनेशन में। दिस इज द रीजन कि हम आज इसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं। हालांकि आज तो ये पूरा नहीं हो सकता, आज हम इसके एक पार्ट को पढ़ेंगे। जैसे जो Mughal Empire है, Mughal Empire को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। यहाँ पे कुछ टाइम के लिए, लगभग 16 साल के दौरान या 16 साल के लिए यहाँ पे जो सूर डायनेस्टी है या सूरी डायनेस्टी है वो भी बीच में आएगी, हम उसको भी डिस्कस करेंगे। बट पहले इसकी शुरुआत करते हैं और इसको फिर खत्म करते हैं, फिर सूर्य डायनेस्टी पढ़ते हैं, फिर उसके बाद वापस से इसको शुरू करेंगे। तो आज हम केवल इसका फर्स्ट पार्ट देखेंगे एंड डिस्कस करेंगे इससे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस के बारे में। थोड़ा सा इसको पढ़ाने से पहले, क्योंकि काफी गैप हो गया, जो लास्ट हमने डायनेस्टीज पढ़ाई थी लोधी डायनेस्टी, उसके थोड़े से ग्लिम्स आपको मुझे देने जरूरी हैं, ठीक है। तो करते हैं, देखो इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। हम बात कर रहे हैं सिक्सटीन सेंचुरी की, और जैसे कि तुम जानते हो कि एंशिएंट इंडिया एम्पायर, जब हम मौर्यंस की बात करते हैं, गुप्तास की बात करते हैं, जिन्होंने पूरे भारत को एक यूनाइट करने की कोशिश की थी, ऐसा ही मुगल्स ने भी किया। लेकिन मैं यूनाइट उस तरह से नहीं कह सकता जिस तरह से इन्होंने किया।
किन्होंने? मौर्यंस ने और गुप्ताज ने, इन्होंने यूनाइट किया, लेकिन हम लोगों को थोड़ा डिसग्रेस फील करवा करके। तो अगर मैं एज अ हिंदू और एज अ अगर हम बात करें एक ऐसे कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं जिन्होंने हमेशा अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रायर रखा, तो इन्होंने मुगल्स ने हमारे सेल्फ रिस्पेक्ट को गिरा करके हम पर एक तरीके से रूल किया था। तो इनका कंपैरिजन करना इस तरह से तो थोड़ा सा गलत होगा, बट क्योंकि हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, फीलिंग्स के साथ नहीं जा सकते, तो we will accept this fact कि जैसे मौर्यंस ने और जैसे गुप्ताज ने पूरे के पूरे इतनी ही टेरिटरी उनके अंडर भी हुआ करती थी एंशिएंट इंडिया में, वैसे ही इन्होंने भी पूरी की पूरी टेरिटरी को कवर अप किया और एक यूनाइटेड एक आप कह सकते हो एम्पायर हमारे सामने रख दिया। ठीक है, तो ये मेडाइवल इंडिया की बात कर रहे हैं हम। इस डायनेस्टी के अंदर अमूमन हम कुछ मतलब एक फेमस रूलर्स के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले हम babur के बारे में पढ़ेंगे, हुमायूं के बारे में पढ़ेंगे, अकबर के बारे में पढ़ेंगे, जहांगीर के बारे में, शाहजहां के बारे में और औरंगजेब के बारे में। सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं अकबर से और औरंगजेब से। ठीक है, अगर मैं NTSE की बात करूं या फिर अगर मैं बात करूं कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की, तो ये दो तो बड़े फेवरेट हैं, क्योंकि देखो एक सबसे बड़ा कारण क्या है, इनका जो रूलिंग टाइम ड्यूरेशन है ना वो भी सबसे ज्यादा है। अब रूलिंग टाइम ड्यूरेशन ज्यादा है तो इंसिडेंट्स भी इनके साथ ज्यादा हुए होंगे, तो क्वेश्चन भी वहां से ज्यादा बनेंगे। ठीक है, तो अकबर और औरंगजेब के बारे में ज्यादा आपको पढ़ने को मिलता है। बट आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे सबसे पहले babur और उसके बाद हुमायूं के बारे में। अगर आप थोड़ा सा गौर करेंगे तो आपको यहां दिख रहा होगा कि हुमायूं एक बार तो आया 1530 से लेकर 1540 के बीच। इसके बाद में आ जाते हैं हुमायूं एक गैप के बाद, लगभग 15-16 साल के गैप के बाद में 56 से मतलब 55 से 56, हालांकि आते ही फिर इनकी जो डेथ हो जाती है, बट हाँ आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना है कि वापस से एक बार जरूर आते हैं ये और अपना जो टेरिटरी है वो एस्टेब्लिश करते हैं। नाउ हमने क्या कहा, हमने सबसे पहले babur जिनका रूलिंग टाइम पीरियड 1526 टू 30 है। इसके बाद ऐसा भी नहीं है, इस ऐसा भी नहीं है, Bahadur Shah Zafar was the last one इस डायनेस्टी से, इस अगर मैं एम्पायर से बात करूं तो बहादुर शाह जो थे 1857 रिवॉल्ट वहां तक जाता है ये, लेकिन अपने लिए पढ़ने वाले जो हैं वो यही हैं। ऐसे तो बहुत लंबी हिस्ट्री है इनकी, बट अपने को इतना ही देखना है। तो babur देखेंगे 1526 टू 30 के बीच में, हुमायूं 30 टू 40 और 56, 56 टू 0, 1605, ये वाला टाइम ड्यूरेशन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ इसके बाद जहांगीर आ जाते हैं 1605 टू 27, शाहजहां आ जाते हैं 28 टू 58, और इसके बाद औरंगजेब, ये वाला जो व्यक्ति है ये थोड़ा सा, थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा खराब है, 56 टू सॉरी 58 टू 1707। और यहां से मतलब इसके बाद से जो अंग्रेज थे हम पे हावी हो जाते हैं। तो ये हमारा टाइम ड्यूरेशन था। बट इसके पहले एक बार थोड़ा सा ब्रीफ करना जरूरी है आपको कि अब तक हुआ क्या, ठीक है। तो ये हमारा दिल्ली सल्तनत था। किस टाइम पर, मतलब हम बात कर रहे हैं अभी तुगलक डायनेस्टी के टाइम पर, है ना, हम तुगलक्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो तुगलक डायनेस्टी के टाइम लगभग थर्टीन हंड्रेड एंड 1398, जब तुगलक डायनेस्टी ने इतना दिल्ली सल्तनत को इतना फैला दिया, तो दिल्ली सल्तनत के बाद में क्या हुआ? देखो अब जो हम पढ़ रहे हैं वो दिल्ली सल्तनत खत्म करने के बाद पढ़ रहे हैं। Mughal Empire जो आएगा वो दिल्ली सल्तनत के बाद आएगा। बट अभी जो हम डिस्कस कर रहे हैं ना यहाँ पे, ये डिस्कशन है हमारा क्या, ये डिस्कशन है कि पहले क्या हुआ, मतलब ये जो मुगल डायनेस्टी ये आई कैसे, Mughal Empire है वो आया कैसे। तो मैं आपको तुगलक डायनेस्टी से बता रहा हूं, जब मैंने तैमूर का वहां पे आपको एग्जांपल दिया था कि जो तैमूर था ना 1398 में तैमूर आया, ठीक है। कब आया? 1398 में तैमूर यहां आया। तो जो तैमूर यहां आया उसने किससे लड़ाई लड़ी, किससे लड़ाई लड़ी उसने? उसने मोहम्मद शाह तुगलक के साथ, मोहम्मद शाह तुगलक को उसने एक तरीके से हरा दिया। किसको? मोहम्मद शाह तुगलक को। तो मोहम्मद शाह तुगलक को हराने के बाद में, हालांकि उस टाइम से लेकर के 1414 तक बात कर रहा हूं मैं, 1398 से इस दौरान, तो हराया कब? मोहम्मद शाह तुगलक को हराया इसने 1398 में। लेकिन ये यहां पर स्टिल बने हुए रहे। लेकिन तैमूर एक तरीके से तुम्हें पता होगा खिज्र खां को अपॉइंट करके चला गया था कि भैया तुम संभालो, तुम्हारा काम जाने, मेरे को पता नहीं, मैं तो वापस जा रहा हूं। ये हरा के वापस अपनी चला गया और खिज्र खां वापस आ गए थे। हमने ये वाला आपको सैयद डायनेस्टी में बताया था, लेकिन वो पूरे तरीके से कंट्रोल नहीं कर पाए थे। तैमूर को, तैमूर ने जब इनको हराया तो इनको हराने के बाद में ये यहां पर दूसरे जो तुगलक डायनेस्टी के रूलर्स थे वो वहां पर बने रहे और अल्टीमेटली 1414 के अंदर सैयद डायनेस्टी, खिज्र खां वाली डायनेस्टी यहां पर आ जाती है, जो मैंने ऑलरेडी लेक्चर अपलोड कर दिया है, इससे जस्ट प्रीवियस वाला उसमें देखिएगा प्लेलिस्ट के अंदर। तो यहां पर 1414 के अंदर क्या हुआ, 1414 में सैयद डायनेस्टी आ जाती है। सैयद डायनेस्टी बहुत वीक थी, तो ऐसे में जब ये हरा के यहां गए तो सैयद डायनेस्टी, जो सैयद डायनेस्टी थी उससे सारे लोग अलग-अलग होने लगे, मतलब उसको चैलेंज करने लगे बात बात में। सबसे पहले विजयनगर, तो जो विजयनगर था ना, कृष्णदेव राय, आपने नाम सुना होगा उसके बारे में, तेनाली रामा वाला जो था कृष्णदेव राय, विजयनगर एम्पायर सबसे ज्यादा पावरफुल था इस दौरान। तो विजयनगर, फिर इसके बाद धीरे धीरे जो दूसरी टेरिटरीज थी वो सारी की सारी क्या होने लगी, इनसे फ्री होने लगी। अब जैसे देखो सिंध, मुल्तान, ये सब अलग अलग हो गए। दिल्ली सल्तनत सिंक्रोनाइज होने लग जाएगा, दिल्ली सल्तनत इनका जो पावर है वो बहुत ही कम टेरिटरीज पर रह जाएगा, ठीक है। तो यहां तक क्या हुआ, सारे लोग इनसे अलग हो गए। जैसे देखो अगर इसको प्रीवियसली तुम देखते हो, इसको थोड़ा सा एक बार बैक जाके मैं देखता हूं, तो यहां पर पहले तो केवल सदर्न पार्ट, फिर इसका ईस्टर्न पार्ट इंडिया का, फिर वेस्टर्न पार्ट में आने लग गई दिक्कत। अब उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये गुजरात, मालवा, जौनपुर, ये वाले जो रीजन थे, ये वाले रीजन भी दिल्ली सल्तनत से अलग होने लग गए। तो पहले क्या हुआ, पहले तो देखो यहां पर ये गुजरात और मालवा वाला जो रीजन था एक साथ आ गए, इन्होंने कहा भैया हम तो आपके साथ रहेंगे नहीं। फिर इसके साथ में कौन जुड़ गए, मारवाड़ और मेवाड़, ये ये वाला जो रीजन एक साथ जुड़ गया, ये वाला रीजन, इन्होंने इनको चैलेंज करना शुरू कर दिया। उसके बाद क्या हुआ, ये जौनपुर, ये बंगाल और ये उड़ीसा वाला रीजन, ये भी एक साथ आ गए और दिल्ली सल्तनत को चैलेंज करना इन्होंने शुरू कर दिया। अब देखो क्या हुआ, ये मैं बात कर रहा हूं कब से कब तक। देखो अगर इसको मैं थोड़ा सा समझाऊं, babur का यहां पे रूल स्टार्ट होगा 1526 में, और मैंने यहां पर आपको बताया 1414 से लेकर 1526, ये जो टाइम ड्यूरेशन था इसमें दो डायनेस्टीज आती हैं। एक तो आती है सैयद डायनेस्टी, ठीक है, एक तो सैयद डायनेस्टी आ जाती है, और सैयद डायनेस्टी के बाद में और सैयद डायनेस्टी के अलावा यहां पर आ जाती है आपकी लोधी डायनेस्टी। कौन सी? लोधी, ठीक है, लोधी डायनेस्टी। अब जब लोधी डायनेस्टी सैयद डायनेस्टी आई तो इस दौरान बहुत सारी चेंजेस यहां आना शुरू हुए। अब सैयद डायनेस्टी क्योंकि वीकर थी और इसी का फायदा उठा करके बहलोल लोधी ने दिल्ली सल्तनत पे कब्जा कर लिया था। अब दिल्ली सल्तनत इतनी सी रह गई थी सैयद डायनेस्टी के टाइम ड्यूरेशन के बाद में, और बहलोल लोधी ने इसको कवर कर लिया था। ये बात मैंने ऑलरेडी तुम्हें बता दी है। लोधी डायनेस्टी जब पढ़ाई थी मैंने तब बताई थी, अगर आपको याद नहीं है तो बेटा आप जाओ फिर से वापस से उस लेक्चर को देखो। अब लोधी डायनेस्टी के बाद क्या हुआ तुम्हें पता होना चाहिए, यहां पर मेवाड़ के साथ में लड़ाई होना शुरू हुई, जौनपुर के साथ हुई, बंगाल के साथ हुई। इस तरह से दिल्ली सल्तनत के अंदर यहां पर क्या हो रहा था, बहुत सारी जगह पर लड़ाइयां होना शुरू हो चुकी थी। और यहां पर कौन, जो बहलोल लोधी है और उसके जो इब्राहिम लोधी है, इस तरह से जो लोधी डायनेस्टी के राजा थे वो इन टेरिटरीज को वापस अपने कब्जे में करना चाह रहे थे। बट हुआ क्या, जब ऐसे में इतना सब कुछ यहां हो रहा था तो द पीपल जो भी इनसे रिलेटेड थे वो कहीं ना कहीं इनसे डिससेटिस्फाइड होते हैं। मतलब इतनी सी टेरिटरी है, फिर ये वापस से इनको अपने कब्जे में ले रहे होते हैं, किनको ये वापस से इस तरह का मैप बनाना चाह रहे होते हैं, इस तरह का कि हमारे पास दिल्ली सल्तनत पूरी वापस से आ जाए। लेकिन ऐसा हो नहीं पाता। क्या होता है, जब इनकी लड़ाइयां चल रही होती है, इस दौरान जब इनकी लड़ाई यहां हो रही होती है तो पहले तो पंगा लेते हैं वो मेवाड़ से। मेवाड़ के अंदर आते हैं आपके राणा सांगा, राणा सांगा, पता है ना राणा सांगा के साथ इनकी लड़ाई हुई थी। तो राणा सांगा यहां इनसे, मतलब राणा सांगा से होती है लड़ाई। यहां पर ये याद रखना, जो ये बहलोल लोधी थी ना, बहलोल लोधी पंजाब के एक तरीके से सरदार थे, मतलब उनको पंजाब दे रखा था, फिर बंगाल, इस तरह से मैंने ऑलरेडी उस लेक्चर में बताया तुम्हें। अब क्या हुआ, ये जो उत्तराकांक्षी तो होंगे ही कि हमें ये टेरिटरीज भी मिल जाए, ये टेरिटरीज भी मिल जाए, तो उन्होंने लड़ाई लड़ना शुरू किया। अब ये जो लड़ाई थी वो इतनी बढ़ती गई कि इन्होंने आपस में ही अपनी फैमिली में ही पावर तो क्योंकि गेन कर रहे थे, और पावर गेन करने के दौरान इन्होंने अपनी ही फैमिली के अंदर बहुत सारे जो दुश्मन थे वो इन्होंने मतलब एक तरीके से क्रिएट कर लिए, क्योंकि सबको सत्ता का तो लालच होता ही है, तो सत्ता का लालच इनको भी आया, इनके फैमिली मेंबर्स को भी आया। उसमें सबसे पहले नाम आता है दौलत खां लोदी का। अब ये जो दौलत खां लोदी थे, दौलत खां लोदी इनके एक तरीके से रिलेटिव थे। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने ऐसा बोला जाता है, देखो दो केसेस हैं, मतलब जब इनका पावर बढ़ रहा था ना, जब इनके पास में लालच आ रहा था, तो ऐसे में ऐसे दो स्टोरीज हैं यहाँ पर बताया जाता है, हिस्टोरियन कहते हैं कि जो ये जो दौलत खान लोदी थे उन्होंने अफगानी एक रूलर थे जिनका नाम था babur, babur को इनवाइट किया कि भैया तुम आओ, मैं तुम्हें इतना बड़ा यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है वो देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे आप इनको हरा दो, किसको, बहलोल लोदी को हरा दो आप, और इसके बाद में मतलब ये जो लोदी डायनेस्टी है इसको आप टेक केयर कर सकते हो, टेक ओवर कर सकते हो। तो ऐसे में यहाँ पे दौलत खां जो लोदी थे वो इनवाइट करते हैं। दूसरा एक और ये कहा जाता है कि राणा सांगा ने इनको इनवाइट किया था, राणा सांगा ने इनको इनवाइट किया किसको, babur को, कि तुम आओ और लड़ाई लड़ो इनके साथ में। तो ऐसे में क्या हुआ, जो इब्राहिम लोदी थे लास्ट में, मतलब babur के, मतलब babur नहीं, इसके पहले जो बहलोल लोदी थे उसके बाद में जो इब्राहिम लोदी आए, 1525 की बात है, 1525 की बात है, यहाँ पे इब्राहिम लोदी के साथ में मतलब babur की एक बार लड़ाई होती है और यहाँ पे राणा सांगा इनको बुला लेते हैं 1525 के अंदर, और ऐसे में पंद्रह सौ, फिफ्टीन हंड्रेड एंड सिक्सटीन में इब्राहिम लोधी को हरा करके babur एम्पायर क्रिएट कर लेते हैं या अपना एक तरीके से कब्जा जमा लेते हैं किस पे, दिल्ली पर, ठीक है। बात दोबारा समझना, 1525 राणा सांगा, इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी को हराने के लिए बुलाया गया किसको, babur को। अब दो हिस्टोरियंस की दो अलग अलग बातें, एक तो बताया दौलत खान लोदी और एक बताया राणा सांगा। तो आप दौलत खान लोदी के साथ ज़्यादा जाइएगा क्योंकि हमारे कोई भी राजपूत राजा मतलब ऐसा बोलेंगे अपन, ऐसा ही मानेंगे। हालांकि ये दो कहानियां मैं फिर कह रहा हूं आपको ज़्यादा, लेकिन एविडेंस ये माना जाता है कि जो दौलत खान लोदी है उन्होंने बुलाया था, ठीक है। तो ऐसा हुआ तो babur यहाँ आए और babur ने एक तरीके से फिर इब्राहिम लोदी को हरा करके पूरी की पूरी जो टेरिटरीज थी, जो दिल्ली सल्तनत था, उसको अपने कब्जे में कर लिया। अब, अब हम यहाँ से पढ़ने वाले हैं Mughal Empire. मतलब ये एक तो एक थोड़ा सा मैंने आपको ब्रीफ बताया। अब आप एक्चुअल में पढ़ेंगे Mughal Empire की शुरुआत कैसे हुई। हम शुरुआत babur से करेंगे और 1526 से इसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो करें शुरू, मेरे हिसाब से तो यहाँ तक कोई आपको दिक्कत होनी नहीं चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं। तो देखो मैंने आपको बताया यहाँ पे babur, babur आए और 1526 के अंदर इन्होंने अपना फाउंडेशन रखा Mughal Empire का इंडिया में, ठीक है। हो सकता है देखो थोड़ा सा मे बी पॉसिबल आप इसको थोड़ा सा एक बार ब्रीफ और कर लें, इसको थोड़ा और मैं आपको बताऊं एक बार, तो एक सेकेंड देखिए।
यहां पर देखना, जैसे मैंने आपको बताया कि 1414, ठीक है, 1414 सैयद डायनेस्टी, ठीक है। इसके बाद में सैयद होना चाहिए ना, सैयद डायनेस्टी। इसके बाद में ये लगभग चली थी बेटा 1451 तक, लगभग 37 इयर्स तक, 37 इयर्स तक। इसके बाद में आई थी आपकी लोधी डायनेस्टी, लोधीज आए थे यहाँ पे, इब्राहिम, मतलब सबसे पहले तो आया आपके यहाँ पे बहलोल लोधी, लगभग 1451 से स्टार्ट किया, 1526 तक ये चले, 75 इयर्स तक अप्रॉक्सीमेटली ये चले थे, ठीक है। तो अभी आपको थोड़ा सा इसमें दिमाग में रखना है कि जो राणा सांगा थे ना, राणा सांगा, राणा सांगा की जो लड़ाई हुई थी वो हुई थी आपकी इब्राहिम के साथ। अगर कहीं कंफ्यूजन है तो सुनो एक बार फिर से शॉर्ट में सुन लो, फिर मैं उसको वापस स्टार्ट करता हूं। दिल्ली सल्तनत वीक हुआ, सैयद डायनेस्टी यहां आई, सैयद डायनेस्टी से पहले यहां पे तुगलक्स थे, तो तैमूर जो थे, तैमूर ने किसको हराया था? तुगलक्स को हराया था। तैमूर के बाद में तुगलक्स कुछ टाइम तक और रहे थे, 1398 से 1414 तक तुगलक्स रहे तैमूर के बाद भी, फिर उसके बाद में सैयद आ गए। सैयद कितने रहे? 37 इयर्स तक रहे। फिर कौन आ गए? लोधी आ गए। लोधी 75 इयर्स तक रहे, बहलोल लोधी से स्टार्ट होके इब्राहिम लोधी तक। Ibrahim Lodi was the last and one of one only one, आप कह सकते हो कोई भी ऐसा राजा सुल्तान जिसकी बैटल फील्ड में डेथ हुई थी, और उसको मारने वाला कौन था? babur था। तो जब उसको 1526 के अंदर उसने उसको मारा तो ये माना गया कि यहां पर अब दिल्ली सल्तनत पे किसका कब्जा हो जाएगा? दिल्ली सल्तनत नहीं कहूंगा मैं, Mughal Empire कहूंगा अब मैं, उसका कब्जा हो जाएगा जो कि मुगल्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब babur, एक तुर्किश। इसके बाद में मैंने आपको दो स्टोरी बताई कि राणा सांगा ने बुलाया, एक तो ये बताया, तो राणा सांगा ने किसके पावर को रोकने के लिए बुलाया था? इब्राहिम लोधी की, babur को नहीं, सॉरी babur को बुलाया था इब्राहिम लोधी को हराने के लिए या रोकने के लिए। साथ ही साथ दूसरी कहानी आ जाती है दौलत खान लोधी जो थे, दौलत खान लोधी अपने भाई के पावर को खत्म करके अपने आप को सत्ता पे बैठाने के सपने को देखते हुए जो babur है उसको इनवाइट करते हैं। बट दोनों ही कंडीशंस में ये बात मान के चलना कि ये जो babur है ना, babur इतना बेवकूफ़ नहीं है कि इनविटेशन आगे लड़ाई करने चलो तो लड़ाई करने चला गया। उसको यहाँ पर बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी दिख रही थी और ये अपॉर्चुनिटी थी पूरा हिंदुस्तान, इसीलिए ये यहाँ पर आता है लड़ाई लड़ने, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर अपन शुरुआत करते हैं। देखो, इनके फादर थे उमर शेख मिर्जा सेकंड और इनकी जो मदर थी वो थी कुतलक निगर खानुम।
कुतलग निगर खानुम, ठीक है। इसके बाद में क्योंकि एक तुर्किश मुस्लिम थे और डिसेंडेंट थे किसके, तैमूर के, मतलब तैमूर के ही वंशज माने जाते हैं। इनका जो एक्चुअल नाम था वो था जहीर उद्दीन मोहम्मद babur, मोहम्मद babur, जहीरुद्दीन मोहम्मद babur. अच्छा, ये जो babur शब्द है ये एक पर्शियन वर्ड है। इस पर्शियन वर्ड का मतलब होता है टाइगर, ठीक है, ये याद रहेगा आपको, टाइगर। अच्छा, ये था कहाँ से, ये भी आपको याद रहना चाहिए कि इसके बारे में हालांकि बहुत सारे क्वेश्चंस तो नहीं है, बट हाँ कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैंने कोशिश की है कि आपको सीक्वेंस वाइज यहाँ लिखवा दूं सो that आप इस, इसको आसानी से समझ पाएँ, ठीक है। तो यहाँ देखो मैंने आपको बताया कि जो babur है, ये babur जो शब्द है एक पर्शियन शब्द है और, अ, जिसका मतलब होता है टाइगर, ठीक है। और ये जैसे आप जानते हो यहाँ पे जो उज-, उज्बेकिस्तान है, उज्बेकिस्तान का एक मतलब वैली है जिसका नाम है फरगना। फरगना वैली में से आया था, मतलब ऐसे मान लो आप, ये कहां से आया था, फरगना वैली से। ये उज्बेकिस्तान जो आज है, मतलब जो फरगना वैली उस टाइम पर मानी जाती थी, वहां से ये आया था 1495 के अंदर। अच्छा, ये भी आप मान, बात याद रखें कि एट द एज ऑफ 14 ये क्या बने, मतलब वो राजा बने वहां पे, ठीक है, वो राजा बन गए। कई जगह पर इसको 14 इयर्स माना गया है, कई जगह पर 12 इयर्स बताया गया है। 1504 के अंदर इन्होंने काबुल को जीता। धीरे धीरे करते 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 इन्होंने पूरे सेंट्रल एशिया को अपने कब्जे में कर लिया। जो क्वेश्चन है वो क्या है वो समझ लो कि फरगना वैली में इन मतलब इन्होंने क्या किया, वहां पर टेरिटरीज को, थ्रोन को आ, अपने कब्जे में किया। 1495 में, छोटी सी एज में, 12-14 साल की एज, कई जगह 14 बताया गया है। तो ऐसे में इसके बाद में सेंट्रल एशिया, काबुल पूरे तरीके से इन्होंने कॉन्कर कर लिया और अब थोड़ा सा और अपनी पावर को बढ़ाना चाह रहा है, ठीक है। तो ऐसे में और आगे अपॉर्चुनिटी देखता है कि कहाँ कहाँ हम अपनी टेरिटरीज को फैला सकते हैं। हालांकि एक बात और आप याद रखना कि ये जो babur सबसे पहली बार जब इंडिया आया, जैसे मैंने आपको बताया कि 1526 में इंडिया ये आया, तो इसका इंटेंशन केवल इस टेरिटरी को यहाँ से लूटना था, ठीक है। लेकिन क्योंकि ये एक ऐसे एरिया से, अफगानिस्तान से आता है, तो इसको यहाँ पर बहुत अपॉर्चुनिटीज दिखी अपनी टेरिटरीज फैलाने की भी, और इवन अपने आप को यहाँ पे एक तरीके से महाराजा आप बोल सकते हो, महाराजा साबित करने की भी। तो इसने यही किया। अब भैया ये जो आदमी था ये थोड़ा तगड़ा तो था ही, जैसे मैंने आपको कहा कि इसके कनेक्शन हमेशा तुर्किश क्लेन से रहे और इसके अलावा जो मंगोलियंस थे उनके साथ भी इसके रिलेशन अच्छे रहे। तो उनकी हेल्प लेकर के इसने क्या किया, एक लड़ाई लड़ी खानवा में। ये खानवा 40 किलोमीटर दूर पड़ता है आगरा से। वहां पर इनकी लड़ाई होती है किससे, राणा सांगा से। राणा सांगा अपनी टेरिटरी नहीं छोड़ना चाहते थे, इनकी लड़ाई हुई। अब पहला वाला जो कंसेप्ट था जिसमें मैंने उस स्टोरी में आपको बताया था कि राणा सांगा ने इन्वाइट किया था तो राणा सांगा के साथ ये जो लड़ाई थी वो तो यहाँ पर रुक जाती है, मतलब मतलब ये मान सकते हैं अपन कि वो वाला जो स्टोरी है वो तो कट जाती है, उस पर तो कोई अपने को ऐसा कुछ समझने को पढ़ने को मिल ही नहीं रहा है। बट हाँ, फिर भी ऐसा बोला गया है हिस्टोरियंस ने, तो मैंने आपको बता दिया। तो जो राणा सांगा है, राणा सांगा के साथ इनकी लड़ाई होती है इन द मार्च 1527 के अंदर, और राणा सांगा यहाँ हार जाते हैं। बाबर ने जो लड़ाई लड़ी थी इसके अंदर इन्होंने इन्होंने क्या किया, एक तो सबसे बड़ी चीज, एक स्लोगन दिया था जिसको कहते हैं जिहाद। आज भी ये वर्ड सुनते हैं आप, जिहाद, मतलब इन्होंने धर्म को आधार बना करके लड़ाई लड़ी कि भैया हमें अपने धर्म को बचाना है, धर्म के लिए हमें बैटल लड़नी है। And this was the reason कि मैक्सिमम लोग इनके साथ हो गए, ठीक है। और ये बैटल अब एक केवल टेरिटोरियल बैटल ना लेकर के ये एक रिलीजियस बैटल में कन्वर्ट हो गई थी। बाबर एक बहुत ही शातिर इंसान था। इसने क्या किया, दिमाग, भाई अब सोचो 14-15 साल की एज, 12-13 साल की एज के अंदर इसने पूरी टेरिटरी उसके बाद लगातार जीतता जा रहा है और इतना महत्वाकांक्षी हो रखा है कि पूरी जितना भी जहाँ पे भी जगह मिल रही है उन सबको जीतना चाह रहा है। तो ऐसा ही हुआ, तो इसने राणा सांगा को हराया। जिहाद जो उसका टाइटल था, जो स्लोगन था, वो जिहाद टाइटल स्लोगन इसने दिया। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया कि ये इतनी सारी लड़ाइयाँ जीतता कैसे था, तो उसकी कुछ स्ट्रेटजीज होती थी। जैसे यहाँ पर भी मेंशन किया हुआ है तुलगमा। तुलगमा स्ट्रेटजी में ये क्या करता था, मतलब इसका बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट हुआ करता था कि ये कैनन्स को यूज करता था। कैनन्स मतलब तोपों को यूज करता था। इसके पास में ये चीज आ चुकी थी। जैसे कई जगह पर बताया गया है, अगर आप इसको तुलगमा के बारे में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि खड्डे खोद दिए जाते थे, वहाँ पे कैनन्स वगैरह को मतलब इंस्टॉल कर दिया जाता था। जो लोग होते थे वो छुप जाते थे, कैनन्स को चलाते थे, सामने वाला मर जाता था। ये स्ट्रैटेजी फॉलो करते हुए सारी की सारी वॉर जीत जाता था। तभी ऐसा हुआ कि छोटी सी एज में इसने बहुत सारी टेरिटरीज को अपने कब्जे में कर लिया, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से यहाँ तक तुम्हें याद हो गया होगा, इसमें कहीं तकलीफ आपको होगी नहीं। अगली अगली स्लाइड में देखते हैं। यहाँ पे देखो, इसने जब ये विक्ट्री जीत ली, राणा सांगा को हरा दिया, तो इसने अपने आप को टाइटल दे दिया गाजी, ठीक है, याद रखना गाजी टाइटल कब, जब इसने जो राणा सांगा थे उनको हराया था उसके बाद। 1528 के अंदर बाबर ने बाबर ने एक और चंदेरी का लड़ाई लड़ी थी। चंदेरी में किसको हराया, यहां पर बाबर आ गए, और यहां पर इन्होंने मैदिनी को हराया। मैदिनी, एन आई हो गए, मैडेंट राय नहीं है, मैडेंट राय नहीं है, ये मैदनी है, ठीक है ना। मैदनी को हराया इन्होंने चंदेरी के वॉर में। इसके बाद 30 में, ट्वेंटी सिक्स ऑफ दिसंबर नाइनटीन फिफ्टीन हंड्रेड थर्टी में इनकी एक तरीके से डेथ हो गई, और डेथ होने के बाद में इनकी विश के ऊपर इनको काबुल भेज दिया गया। एक तरीके से तो क्या बोलेंगे इसको, एक तरीके से स्किप कर देना। मैंने कहा नाइनटीन हंड्रेड एंड सॉरी फिफ्टीन हंड्रेड थर्टी में जब इनकी डेथ हुई, एक नेचुरल डेथ थी, उस नेचुरल डेथ में अब इनको दो बार मतलब जब इनको ऐसा डेथ इनका हुआ तो इनको काबुल भेजा गया, बट यहाँ पर भी इनकी एक आगरा के अंदर इनकी मकबरा है, इनका कब्र है, ठीक है, तो वहाँ पर इनको गाड़ा गया, याद रखना आप। और इतना सब कुछ हमें पता चलता है इनकी खुद की लिखी हुई ऑटोबायोग्राफी में बाबरनामा जिसको कहा गया है। तो बाबरनामा ऑटोबायोग्राफी है, इन्होंने खुद ने अपनी किताब लिखी, उन सब में ये पूरी स्टोरी उन्होंने खुद ने लिखी है। और बाबरनामा बहुत ही फेमस है, खुद ने लिखी, और इसका ट्रांसलेशन भी हुआ। आगे चल करके अब्दुल रहीम खान खाना ने इसको ट्रांसलेट किया पर्शियन लैंग्वेज में, पर्शियन लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेजेस में इसका ट्रांसलेशन हुआ। जब बाबरनामा उन्होंने खुद ने लिखी थी तो वो टर्किश लैंग्वेज में थी, टर्किश लैंग्वेज में उन्होंने अपनी बुक का कंपोजिशन किया and let later on Abdul Rahim Khan Khana ने इनको ट्रांसलेट किया पर्शियन लैंग्वेजेस में, ठीक है। यहाँ तक मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। टोटल अगर इनका ओवरऑल कंसिडरेशन देखें, ओवरऑल इनका कंट्रीब्यूशन देखें, कितनी वॉर्स में इनका पार्टिसिपेशन रहा, तो यहाँ पर पानीपत, खानवा, चंदेरी और घाघरा की जो वॉर्स हैं इसके बारे में मेंशन किया जाता है। Already I have made a short over it, मैंने इसको यूट्यूब शॉर्ट के अंदर भी बना के दिया है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा होगा तो आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे देखो बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है, मैंने नहीं बनाई है, बहुत टाइम से चलती भी आ रही है। पानी पिया, खाना खाया, फिर चल दिया, या चाँद देखा बोल सकते हो, चल दिया बोल सकते हो, ठीक है, चाँद देखा ठीक रहेगा आपके लिए। फिर घर गया और फिर मर गया, ठीक है, पानी पिया, खाना खाया, चाँद देखा, घर गया, मर गया, ठीक है, या फिर चल दिया बोल सकते हो, चंदेरी, चाँद, कुछ भी। 1526, 27, 28, 29, बस इतना ही याद करना है, और क्या याद करना है आपको बस, ठीक है। जो ये घाघरा रिवर है, घाघरा रिवर नहीं घग्गर रिवर से मुझे याद आ गया, घाघरा वाली जो बैटल है ये बैटल हुई थी अफगान रूलर्स के साथ में और जो बंगाल के सुल्तान थे उनके साथ में, ठीक है। और लेटर ऑन मतलब जब ये मर जाता है तो इसकी जो गद्दी होती है वो संभालते हैं इनके बेटे जिनका नाम था हुमायूं, जो हमारे नेक्स्ट रूलर हैं जिसको हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। यहाँ तक बट अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके बता दीजिए या फिर पूछ लीजिए, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट रूलर की जो कि है हुमायूं। जैसे मैंने हुमायूं के बारे में आपको बताया, दो टाइम ड्यूरेशन आपको याद रखनी है, इतना आप अगर पढ़ लेते हैं तो मतलब ज़्यादा कुछ इसमें भी नहीं है, बट हाँ फिर भी हम कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जिसको डिस्कस करेंगे। बाकी इसके बारे में ज़्यादा कुछ पढ़ने को हमें मिलेगा नहीं, हालांकि इन्होंने ज़्यादा कुछ किया भी नहीं है। हालांकि एक बहुत बड़ा काम किया है कि अकबर को जन्म देने में इनका बहुत बड़ा सहयोग था। बाकी हुमायूं ठीक आदमी था, ज़्यादा बुरा भी नहीं कह सकते हैं, ज़्यादा अच्छा भी नहीं कह सकते हैं, ठीक आदमी था। चलें तो स्टार्ट करते हैं हुमायूं के बारे में।
तो इनका पूरा नाम था नसरुद्दीन हुमायूं, जो कि babur के बेटे थे और babur की डेथ के बाद में रूलर बनते हैं। जब इनके पास में babur की गद्दी आई, सल्तनत आई पूरी की पूरी, जितनी भी babur ने फैलाई थी, उसमें फिर इन्होंने अपनी पोजीशन को बनाए रखने के लिए, अपने पावर को बनाए रखने के लिए डिवीज़न करना शुरू कर दिया। ठीक है, इन्होंने बहुत सारे टेरिटरीज अपने लोगों में बांट दी, मतलब इनके जो रिलेटिव्स थे उनमें बांट दी। अगर मैं सिंपल सी बात कहूँ तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट था कि काबुल और कांधार को इन्होंने अपने भाई को दे दिया था, कुमरान को। ऐसे ही दूसरे टेरिटरीज भी इन्होंने बांट दी, बस ज़्यादा इतना कुछ था नहीं। जब इतना, जब इन्होंने सब कुछ लोगों को सेटिस्फाई करने के लिए इतना डिवीज़न किया तो ऑब्वियसली पावर के लिए तो सब लड़ाई करेंगे ही, तो इनकी बैटल भी होना शुरू हुई। तो इनकी बैटल हुई, सबसे पहली बैटल हुई यहाँ पे हुमायूं की शेर खान के साथ। शेर खान ने चौसा की बैटल इनके साथ लड़ी और चौसा की बैटल में क्या करा, इनको हरा दिया। किसने? शेर खान ने। ठीक है, अब ये जो शेर सूरी डायनेस्टी के हैं, शेर शाह, शेर शाह सूरी जिसको कहा जाता है, तो शेर शाह ने इनको हरा दिया। बक्सर के पास में चौसा की बैटल हुई 1539 में। अब हुआ क्या आगे, वापस लड़ाई होगी इनकी, बट उसके पहले देखो, जब चौसा की विक्ट्री गेन की थी शेर खान ने, तो उन्होंने अपने टाइटल के साथ में शेर शाह नाम रख लिया और उन्होंने अपने कॉइंटमेंट किए और कॉइंटमेंट करके सर्कुलेट कर दिया। शेर शाह का रियल नाम क्या था? फारिद खान। ठीक है, ये याद रखना, मैं अभी पढ़ाऊंगा जब इसको तब और बता दूंगा। तो ऐसे में ये जब हारे तो इसके बाद में एक और कन्नौज की बैटल, कन्नौज में बैटल होती है इन्हीं की वापस से, हुमायूं वहां पर भी हार जाता है। और जब वह हारता है तो हुमायूं को ईरान भेज दिया जाता है, मतलब उसको एक तरीके से निकाल देते हैं अपनी टेरिटरी में थे। अब पूरी की पूरी दिल्ली सल्तनत पे किसका राज हो जाता है? नेक्स्ट रूलर का। बट यहां थोड़ी सी और कुछ चीजें जो आप याद रखना, जो बेलग्राम या फिर आपकी कन्नौज का बैटल हुआ उसमें हुमायूं को क्या किया गया, हुमायूं को भेज दिया गया हरा करके ईरान के भैया तुम चल जाओ, तुमसे कछु ना हो पाएगा। आगे चल करके जब इनको एग्जाइल किया गया, जिसमें मैंने आपको बताया, तो फिर आगे चल करके इनकी शादी होती है शेख अली अख्तर की बेटी से, हमीदा से। हमीदा से शादी करने मतलब अफगानिस्तान के पास की बात है। तो जब इनकी वहाँ पर मतलब शादी होती है, शादी होने के बाद ये वापस लौट के आते हैं अपने वतन। उस टाइम पर अकबर हो चुका होता है। जब ये वापस लौट कर आते हैं तो इनकी वापस से वॉर होती है, ऑलरेडी हमने ऊपर देखा है अभी अभी, लेकिन उसको मतलब इस टाइम ड्यूरेशन में, बट थोड़ा टाइम ये वहाँ पर स्पेंड करते हैं, अपनी पावर को रीगेन करने की कोशिश करते हैं। कैसे करते हैं देखिए आगे, अगर हम नेक्स्ट इसको देखें तो स्लाइड चेंज करते हैं। अब धीरे धीरे हुमायूं उसी एरियाज में वो काबुल को वापस ऑक्यूपाई कर लेता है, कांधार को कर लेता है, लाहौर को कर लेता है 1555 तक। क्योंकि इस टाइम पर वहां पे कॉन्फ्लिक्ट, जब ये पहली बार आया था तो उन्होंने डिवीजन कर दिया था, डिवीजन करने के बाद खुद हार गया था, खुद हार गया तो फिर इसको इसराइल ईरान भेज दिया जाता है, इसराइल नहीं ईरान भेज दिया जाता है। फिर वापस से ये अपनी पावर को ऑक्यूपाई करता है पंजाब, ही ऑक्यूपाइड पंजाब। फिर अफगान से after defeating the Afghan, Afghan से लड़ाई हुई, पंजाब जीता, और एक जो बैटल हुई थी मछीवारा बैटल, उसके अंदर पंजाब जीतने के बाद एंट्री करता है दिल्ली के अंदर। वो वापस से दिल्ली को अपने कब्जे में कर लेता है, लेकिन वो एक जगह से, मतलब ऐसे मानते, ऐसा बोला जाता है, सीढ़ियों से गिर जाता है और सीढ़ियों से गिरने के बाद इसकी डेथ हो जाती है। बहुत ही छोटी एज में अकबर को ये सल्तनत वापस से, मतलब ये सल्तनत मिलती है। और अकबर बहुत ही छोटी एज में, आपने शायद जोधा अकबर मूवी देखी होगी तो आपको पता चला होगा कि शुरुआती दौरान ही अकबर बहुत ही छोटी एज से ही आ, मतलब एक तरीके से वॉर वगैरह या इस इन सभी चीज़ों से घिर जाते हैं, पढ़ नहीं पाते इसी कारण से वो। तो यहाँ पर ये गिर जाते हैं और गिरने के बाद में मर जाते हैं। इनकी जो डेथ हुई 1556 में हुई थी। Mughal Empire यहाँ पे इस टाइम ड्यूरेशन में जब इनकी डेथ हुई तो लगभग 1 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर एरिया इनके कब्जे में आ चुका था। मतलब अगर आप देखो तो लगभग लगभग जो नॉर्थ वाला जो रीजन है उस पूरे को इन्होंने वाप-, वापस से ऑक्यूपाई कर लिया था, काबुल से लेकर के हमारे सेंट्रल इंडिया तक। इसके बाद में यह भी कहा जाता है कि इनको अफीम का बहुत शौक था। मैंने उन क्वेश्चंस को ऐड किया है जो पूछा जा सकता है, हालांकि ये तो क्या ही पूछेगा तुमसे। ओपियम, ओपियम का इनको काफ़ी शौक था, एडिक्शन था, और कई बार मतलब ऐसा भी माना जाता है कि एस्ट्रोलॉजी पर इतना ज़्यादा बिलीव करते थे कि 7 दिन में 7 रंग के अलग-अलग कपड़े पहना करते थे, थोड़े से पैदल थे ऐसे मान लो, ठीक है, मतलब <laughs> अब ठीक है मान लो यार तुम्हारे हिसाब से, ज़्यादा पावरफुल भी नहीं थे, सीधे साधे से इंसान थे, लेकिन हाँ इनके पास टेक्निक्स थी जिसको यूज़ करते हुए इन्होंने जीता। जब यहाँ पर इतना सब कुछ हुआ था तो इस दौरान एक जो गैप आया है, मतलब यहाँ से 15 साल का जो 16 साल का जो गैप आया है, इस गैप के अंदर क्या हुआ, तो इस गैप के अंदर एक डायनेस्टी फ्लोरिश हुई जिसको आपने कहा Suri dynasty, Suri empire, 40 to 56 के बीच में। इसके अंदर भी ज्यादा आपको कुछ ऐसा पढ़ने को मिलता नहीं, बट, बट थोड़े थोड़े छोटे छोटे से नन्हे नन्हे से क्वेश्चन है, उनको देख लेते हैं। शेर खां फारिद ने अपना एम्पायर यहाँ स्टार्ट किया, ठीक है। पहले ये बिहार के लैंडलॉर्ड हुआ करते थे, इनके पिताजी भी, जिनका नाम क्या था, जिनका नाम था हसन खां। आगे चल करके फिर ये, अ, जौनपुर, जौनपुर वाला कौन सा रीजन था, देखो ये वाला, यहाँ पर ही क्या होते थे, लैंडलॉर्ड होते थे। फिर इन्होंने इनके पिताजी के बाद में इन्होंने भी इसी टेरिटरी को क्या किया, ऑक्यूपाई किया। अब सोचने वाली बात है कि इनका नाम ऐसा क्यों पड़ा, तो जैसे मैंने आपको शेर शाह वाला तो आपको स्टोरी बता दिया ऊपर आगे जब उन्होंने हराया था, ठीक है, किसको, हुमायूं को, तो उनका नाम मॉडिफाई इन्होंने किया था, टाइटल लिया था, लेकिन उनका नाम शेर खान कैसे पड़ा था वो भी स्टोरी थी एक। एक बहार खान नाम के व्यक्ति थे बिहार, साउथ बिहार के अंदर। साउथ बिहार के इस बहार खान ने जब इनको देखा कि इन्होंने बिना वेपन के एक टाइगर को मार दिया है, तो उन्होंने उसका नाम क्या रख दिया, शेर खान, और वही नाम आगे तक चलता गया।
शेर शाह सूरी ने अपना एम्पायर कैसे बढ़ाया? तो इन्होंने आसाम, हिमालयाज, फिर आगे चल के बे ऑफ बंगाल, मतलब बंगाल वाला जो पूरा रीजन था, वेस्टर्न कन्नौज की हील से आसाम तक इन्होंने पूरा एम्पायर अपना फैला दिया। इसके अलावा फिर मालवा, अजमेर, जोधपुर, मेवाड़, इन सभी को डिफीट करते हुए आगे बढ़ते गए। 1544 में जो मालदेव थे उनको इन्होंने हराया। During the battle of Kalingar इन्होंने, मतलब ये एक गन, मतलब वही थी ना कैनन जो थी, उस कैनन को चला रहे थे, तो उस दौरान इन वहीं पर एक्सप्लोजन हो जाता है और ये मर जाते हैं। बस इतना ही कुछ याद करना है, ज़्यादा कुछ है नहीं। हाँ, इन्होंने कुछ रिफॉर्मेशंस किए थे, कुछ इनके अचीवमेंट्स थे, उनको देख लीजिए। हालांकि इससे ज़्यादा क्वेश्चन बनते नहीं है, बट फिर भी कुछ आप इनके, इनसे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस देख सकते हो आ जाए तो। इन्होंने मेजरमेंट ऑफ लैंड एरिया जो था उसको रिफॉर्म किया, रेवेन्यू सिस्टम को भी इन्होंने थोड़ा सा मॉडिफाई किया, ठीक है। गला बख्शी कई बार बोला जाता है, गला बख्शी ये क्या है, मतलब अपनी जान आप लोगों को थोड़ा सा सिक्योर रखने के पॉइंट ऑफ व्यू से ये पैसा लेते थे, रेवेन्यू था ये एक तरीके का। और बंटाई। इसके बाद में इन्होंने जब्ती सिस्टम भी इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था, और ऐसे ही दूसरे और भी कुछ इंट्रोडक्शंस मतलब इंट्रोड्यूस किए इन्होंने रेवेन्यू सिस्टम को। इन्होंने फोर लॉन्ग रोड्स को कंस्ट्रक्ट करवाया, कई सारी सरीज, कई सारे मतलब एक तरीके से बड़े-बड़े लंबे-लंबे रोड्स इन्होंने बनवाए थे, और ये सबसे लॉन्गेस्ट रोड थे इस तरह से सोनार विलेज के अंदर, जो बंगाल से पेशावर जाता है, बंगाल से पेशावर जो पाकिस्तान में आज है, आज तक स्टिल ये एग्जिस्ट करता है। इन्होंने बहुत ही फेमस एक ग्रैंड ट्रंक रोड भी बनाया था, ये बनवाया था, मतलब इन्होंने तो क्या बनाया। आगे चल के इन्होंने कॉपर रूपी का, जिसका वैल्यूएशन 380 ग्राम्स हुआ था, ग्राम्स होता था, और सिल्वर रूपी जिसका वैल्यू 158 ग्राम्स होता था, ये भी इंट्रोड्यूस किया था। इसके अलावा इन्होंने the tomb was built in the centre of lake in Sasaram Bihar. तो सासाराम बिहार के अंदर इनका जो टॉम है, मतलब जो कहते हैं ना अपन, वो एक तरीके जब किसी को गाड़ा जाता है टॉम, तो वहां पर इनका बनाया गया टॉम, ठीक है। आगे चल करके बाकी इनको ऐसा भी माना जाता है कि he was just against to the Hindu religion, तो इस कारण से जो मंदिर वगैरह होते थे वो इनको, ये उनको तोड़ दिया करते थे। और ये तो खैर इनकी हमेशा से ही सबकी रही है एक प्रवृत्ति कि दूसरे रिलीजन के जो लोग हैं उनको कहीं ना कहीं इनको डिस्ट्रॉय करना होता है। तो बस इतना ही सब कुछ था, और जो इंटरेस्टिंग चीज़ें थी वो ऑलरेडी मैंने आपको बता दी है। कुछ अगर आपको इसमें दिक्कत आ रही हो तो आप पूछिएगा, बाकी मैं कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट वाले जो लेक्चर होगा उसमें इसको एक बार रिकैप करवा के फिर आगे पढ़ने की कोशिश करूं, अकबर को बताने की आपको कोशिश करूं। तब तक के लिए तो ठीक है, थोड़ा सा लंबा हो गया लेक्चर आज का, तो आज के लिए इतना ही बहुत है। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे इसके आगे। तब तक अगर कहीं प्रॉब्लम आती है तो आप पूछें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अगर कहीं सजेशन है तो सजेशंस भी दें। डाउट है तो टेलीग्राम चैनल के थ्रू या फिर पर्सनल मैसेज करके भी आप हमसे अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। लाइव सेशंस भी अगर आपको लेना है तो भी थोड़ा सा आप हमें ऑलरेडी पहले बता दीजिए, तो we can arrange the live classes as well. Okay, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, इसके आगे और डिस्कशन करते हैं। तब तक के लिए।